Everyone, welcome in Soni educational coaching centre. Today we are doing our chapter number 12 विलोम शब्द। अच्छा, बुरा, शांत, अशांत, अपना, पराया। तो मैंने क्या बोला अभी? मैंने जैसे बोला अच्छा, तो आप उसका आंसर दे रहे हो बुरा, तो मतलब आप क्या कर रहे हो, मैंने जो भी बोला उसका उल्टा अर्थ आप बोल रहे हो। तो इस तरीके से जब किसी शब्द का उल्टा अर्थ बताया जाता है उसको बोला जाता है विलोम शब्द। विलोम शब्द को हम विपरीतार्थक शब्द भी बोलते हैं। यहाँ पे हमें दे रखा है हाथी बड़ा है, तो बड़ा का विलोम शब्द क्या हो गया? छोटा। मोहन मोटा है, मोटा का विलोम शब्द क्या हो गया? पतला। नींबू खट्टा होता है, खट्टा का मीठा। रोशन पढ़ रहा है, श्वेता लिख रही है, पढ़ लिख। अगर यहाँ पढ़ना होता तो यहाँ पे होता लिखना। तो इसी तरीके से जो हमारी डेफिनेशन बनती है वो है परस्पर उल्टा अर्थ देने वाले शब्दों को विलोम या विपरीतार्थक शब्द कहते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं, गीला, सूखा, आग, पानी, अपमान, सम्मान, अपना, पराया, ऊपर, नीचे, सफाई, गंदगी, गरम, ठंडा। कायर, वीर, दिन, रात, भारी, हल्का, सच, झूठ, पाप, पुण्य, मित्र, शत्रु, सुंदर, कुरूप, लाभ, हानि, हार, जीत। Now we are doing exercise और एक्सरसाइज में सबसे पहले है दिए गए चित्रों के परस्पर विलोम शब्द लिखिए। यहाँ पे एक बच्चा रो रहा है तो उसको हमने लिखा रोना, और जो सामने हंस रहा है तो रोना हंसना। एक ऊपर है और एक नीचे है तो ऊपर नीचे। अगर यहाँ नीचे लिख के यहाँ ऊपर लिखा तो भी कोई बात नहीं होती, उल्टा हमेशा उल्टा ही रहता है। गरम, चाय गरम होती है, आइसक्रीम ठंडी होती है तो गरम ठंडा। खरगोश छोटा होता है, लोयन बड़ा होता है तो छोटा बड़ा। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर टू, क्वेश्चन सुनकर निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखिए। अच्छा, बुरा, कम, ज़्यादा, शांत, अशांत, अंदर, बाहर, साफ, गंदा, ऊपर, नीचे। इसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर थर्ड, विलोम शब्दों को परस्पर मिलाइए और दिए गए स्थान पर लिखिए। अब यहाँ पे आपको दे रखा है सच, सच का विलोम शब्द होता है झूठ, तो मैंने यहाँ लिखा सच का झूठ। दिन का होता है दिन का रात। तेज, तेज का बनेगा धीरे।
ठंडा, कोई चीज़ ठंडी है तो दूसरा ऑपोजिट क्या होगा उसका? गर्म। हार, जीत, हंसना, रोना, मूर्ख, ये बच गया एक आपका बुद्धिमान। अब यहाँ पे है आपके लिए एक्टिविटी। आपके विद्यालय में कई ऐसे विद्यार्थी होंगे जिनके नाम का अलग-अलग अर्थ होगा, जैसे रजनी का रात और दिवस का दिन। आप विद्यार्थियों के नाम जितना संभव हो सके लिखकर विलोम अर्थ देने वाले नामों को छांटिए और एक सूची बनाइए। मीन्स ये एक्टिविटी क्या है, आपकी क्लास में जितने भी स्टूडेंट हैं आप देखिए कि किसी का नाम उसका क्या अर्थ निकलता है और उसी का ऑपोजिट किसी दूसरे के बच्चे के नाम से बनता है या नहीं बनता। इस तरीके से आपको एक्टिविटी करनी है। ये है आपका चैप्टर। प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें एंड कमेंट करें। Thank you.